हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Vivek Mishra Trading में। टेक्स इन्वेस्टर, हम लोग जिस कंपनी के ऊपर बात करने वाले हैं shrenik Ltd है। दो रुपए के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा है। इसके q2 के नतीजे आए हैं, तो कैसे आए हैं नंबर, उसके बारे में हम लोग ट्रेडर्स इस वीडियो में चर्चा करेंगे। कैसी इसकी फाइनेंशियल कंडीशन है, Profile क्या है कंपनी की, सब कुछ हम लोग इसमें जानने वाले हैं। चार्ट पे भी बात करेंगे, क्या आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए, वो सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, कैसी कंपनी की कंडीशन है वो सब आपको इस वीडियो में पता लग जाएगी और फिर आप खुद ही डिसाइड कर पाएंगे कि हमको इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, करें तो अगर किस प्राइस पे करें, वो सब कुछ आपको इस वीडियो में पता लग जाएगा। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें, जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। वीडियो को लाइक भी कर दें और शेयर भी कर दें अपने दोस्तों के साथ कि जो लोग इस कंपनी में इच्छुक हैं वो जान सके कि इसकी कंडीशन कैसी है। टेलीग्राम का भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पे ट्रेड्स हम लोग न्यूज़, डिविडेंड अनाउंसमेंट और क्वार्टरली अर्निंग के रिजल्ट जो आते हैं कंपनियों के वो पोस्ट करते रहते हैं। अभी q2 के नंबर आ रहे हैं तो वहां पे काफ़ी ज़्यादा आपको पोस्ट देखने को मिल जाएगा। बाकी जो लोग वीआईपी मेंबरशिप ज्वाइन कर रखे हैं उनका बहुत बहुत thank you. जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं उसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए ट्रेडर्स, हम लोग श्रेणिक के ऊपर बात करते हैं। तो ट्रेडर्स करंटली जो है एक रुपये पंचानवे पैसे के आसपास शेयर है, अट्ठारह परसेंट के अराउंड की मूवमेंट, मतलब ऑलमोस्ट ये ट्वेंटी परसेंट का मूवमेंट तक दिखाया है ट्रे-, ट्रेडर्स इस शेयर ने। पर क्या ये वर्थ it है, मतलब खरीदने लायक है इस टाइम पे कंपनी, वो सब कुछ आपको इस वीडियो में समझ में आ जाएगा। Distribution Services का काम करती है, होलसेल Distributors है, पेपर जो कंपनियां बनाती हैं, पेपर मतलब कागज़ के पेपर, मतलब कागज़ जो बनता है पेपर कह रहा हूँ। बहुत लोग पेपर का मतलब न्यूज़पेपर समझ लेते हैं, पता नहीं क्यों, बट हाँ ये जो ऐसे हो गया उस तरीके से कॉपियाँ बनाती है। और कंपनी जो फाउंड की गई थी वो दिसंबर ट्वेंटी टू थाउजेंड ट्वेल्व में, हेडक्वार्टर इसका Ahemdabad India में आ जाता है। ट्रेस इसका मेन जो काम था वो देखिए इतना ज़्यादा इसके काम में कमी आई है और इसके प्रॉफिट ग्रोथ में इतनी गिरावट आई है कि अभी देखिए अब लोग इसकी फाइनेंशियल कंडीशन रिव्यू करेंगे तब आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि क्या इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। फिलहाल ट्रेडर्स यहाँ पे अर्निंग पर शेयर देखा जाए तो नेगेटिव में है, मार्केट कैपिटल बस वन बिलियन की है। तो शेयर का देखिए मैं आपको यहाँ पे एक पॉइंट बहुत तगड़े तरीके से और मजबूती से बता दूं, जो बिगिनर्स हैं वो बिल्कुल अवॉइड करें इस कंपनी को, ठीक है, क्योंकि शेयर बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट किया जाता है, जो ऑपरेटर हो गए और जो बड़ी-बड़ी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, क्योंकि कंपनी की मार्केट कैपिटल ही सौ करोड़ के अराउंड की है, तो आराम से ये शेयर मैनिपुलेट हो सकते हैं। सेबी भी कहता है कि अगर थाउजेंड मतलब करोड़ से ऊपर की मार्केट कैपिटल है कंपनी की, तब वो थोड़ी बेहतर रहती है, वरना सभी जो उससे बिलो की कंपनियां होती हैं उसमें बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट किया जा सकता है प्राइस का, क्योंकि इन्वेस्टमेंट आया और शेयर का प्राइस ऊपर जाएगा, सभी लोगों को लगेगा वाह कंपनी काफ़ी अच्छी है, हमको भी इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, और फिर जो लोगों ने इन्वेस्टमेंट कर रखा है वो प्रॉफिट बुक करके निकल जाते हैं। और जो रिटेल इन्वेस्टर होते हैं, जो इंडिविजुअल इन्वेस्टमेंट करते हैं अपने इंडियंस, उनको फिर मार्केट से भरोसा उठ जाता है कि अरे ये क्या, ये तो बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है, बेकार में ही लोग मार्केट रिकमेंड करते हैं कि इन्वेस्टमेंट करो। इसकी कंडीशंस पे बात करते हैं ट्रेडर्स। फाइनेंशियल कंडीशन ये देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया 119 करोड़ की बस मार्केट कैपिटल है, जो कि काफ़ी माइक्रो मार्केट कैपिटल आ जाती है, जिसकी वजह से ये शेयर इजीली मैनिपुलेट किया जा सकता है। इसके प्राइस को अप डाउन जैसा चाहे वैसा घुमा सकता है कोई भी जिसके पास अच्छी खासी रकम है। बड़ी बड़ी जो फिल्म्स होती हैं, वैसे बहुत बड़ी बड़ी फिल्म्स नहीं, जो छोटी छोटी फिल्म्स भी होती हैं, क्योंकि उनके पास भी अच्छी रकम होती है। अब इसको 50 लाख से ही मैनिपुलेट किया जा सकता है, ये इस कंपनी के लिए बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट हो जाएगी। तो इस हिसाब से ये शेयर जो है बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट किए जाते हैं। फिलहाल इसकी बुक वैल्यू की बात करें ट्रेडर्स तो एक रुपये बीस पैसे है। तो आपको अगर इस पर एंट्री फिर भी लेना है तो जो सबसे जेन्युइन प्राइस आ रहा है, अभी मैं चार्ट देख के बताता हूँ, पर बुक वैल्यू के हिसाब से आपको इसमें जो एक रुपये बीस पैसे के अराउंड इसमें एंट्री के लिए जा सकते हैं। फिर भी क्योंकि यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ, सेल ग्रोथ बहुत ज़्यादा गिरी है, तो मैं तो कहूँगा अवॉइड ही करें जो बिगनर्स हैं। फिलहाल हम इसकी कंडीशन समझने वाले हैं कैसी है। यहाँ पे देखिए अबाउट में मेंशन कर रखा है, company all kind of paper बनाती है, पल्प हो गया, और पेपर बोर्ड्स भी बनाती है कंपनी, और उसका ट्रेड भी मतलब व्यापार भी करती है थोक भाव में। इसका ऑल टाइम हाई प्राइस की बात करें तो थर्टी सेवन रुपीज सेवेंटी पैसे तक शेयर जा भी रखा है। प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे मेंशन है 60.8, यहाँ पे हो सकता है बहुत सारी प्लेस्ड भी हो, अभी हम लोग नीचे चेक कर लेंगे। क्वार्टर वाइज जो सितंबर के नंबर है वहां पे भी 60% गिरावट आई है, तो काफी बड़ी गिरावट है। अब तो ऐसा लगता है जैसे कंपनी बंद होने को नजका गई है, मतलब नजदीक आ गई है, क्योंकि आप इसका देखिए वन ईयर का ही आप हिसाब किताब देखेंगे तो नौ रुपए से लगातार ये डाउनफॉल रहा है और ये बहुत भारी गिरावट है ट्रेडर्स। इसमें नौ रुपए से एक रुपए पे, मतलब आप समझ रहे हैं आठ सौ परसेंट से ज्यादा की गिरावट, जो कि बहुत बड़ी गिरावट कहलाता है। तो यहाँ पे जैसे कि ऊपर मेंशन कर रखा है कि जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है वो 60% है, पर वहां पे 60% का 53.72% प्लेस्ड हो रखा है। तो ये काफी खराब कंडीशन है कंपनी की एक तरीके से कहें तो, क्योंकि पहले कंपनी के नंबर आप देखेंगे, डाटास देखेंगे, बहुत स्ट्रांग, बहुत हेल्थी आ रहे थे, ठीक है। जैसे कि आपको मैं 2018 के बात करूं तो वहां पे कंपनी लग रही थी हाँ बहुत अच्छा ग्रोथ कर रही है, क्योंकि यहाँ पे आप सेल देखिए 200 करोड़ के आसपास होता था, 200 करोड़ के पास। फिर उसके बाद जून से जब से लॉकडाउन और वो सब हुआ। सितंबर में नंबर अच्छे आए, उसके बाद से आप देखेंगे इसमें लगातार डाउनफॉल रहा है और इस बार के जो सितंबर की सेल है वो बस नौ करोड़ के आसपास की है। तो मतलब बहुत भारी गिरावट यहाँ से जून से यहाँ सितंबर में आई है। तो आप समझ सकते हैं कंपनी की कंडीशन जो है बहुत खराब इस टाइम पे हो रखी है। कंपनी जो लॉस में आ रही है 5.58 करोड़ का, तो ये काफ़ी बड़ा लॉस हो जाता है। इस हिसाब से इसकी कंडीशन को काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से कह लीजिए धक्का लगा है, पहले से बहुत ज़्यादा डाउनफॉल हो रखा है। नॉर्मली आप इसका 2013 से देख सकते हैं 2011 तक प्रॉफिट लॉस बुक में यहाँ पे थोड़ा बहुत पहले मार्च 2013 में कुछ प्रॉफिट नहीं हुआ, फिर एक करोड़, फिर एक करोड़, फिर तीन चार, फिर आ, मार्च 2019-20 में आप देखेंगे तो लगभग बराबर का रहा इसको ग्यारह ग्यारह करोड़ का प्रॉफिट। फिर वापस से कंपनी की यहाँ से वापस से डाउनफॉल शुरू हो गई है। ये देख रहे हैं आप, यहाँ से आप इसको गिन सकते हैं कि ये तो कोविड वाला ईयर था तो उसकी वजह से कंडीशन कम है, पर अभी भी कंपनी की कंडीशन बरकरार है एकदम वैसे ही, क्योंकि नंबर अच्छे आ नहीं रहे हैं। तो मैं तो कहूँगा आप अगर बिगनर हैं तो बिल्कुल अवॉइड करिए। आपको अगर रिस्क लेना भी है तो इसमें सबसे ज़्यादा अमाउंट जो इन्वेस्टमेंट करने के लिए मैं बोलूँगा वो 2000 तक की ही रखिए, क्योंकि इस हिसाब से ये शेयर है जिसकी कंडीशन बहुत ख़राब इस टाइम पे चल रही है। बाकी चार्ट पे अगर आपको मैं ट्रेड्स बताऊं तो अगर आपको इस पे एंट्री के लिए जाना है तो आप जो चार्ट में नजर आता है देखिए ये इजीली मैनिपुलेट किया गया है। अब आप देखेंगे यहाँ पे इतनी बेकार कंपनी है, कंडीशन बेकार है, क्यों इतना आप यहाँ पे वॉल्यूम में देखिए 10 मिलियन तक का वॉल्यूम जनरेट हुआ है, क्यों ये इन्वेस्टमेंट आई है? ये सिंपल सा है कि ताकि जो बिगनर्स हैं, क्वार्टरली नंबर आए हैं, सभी लोगों को लगेगा नंबर तो खराब दिखा, जिन लोगों को अब नंबर चेक करना नहीं आता उनको लगेगा स्ट्रॉन्ग नंबर आए होंगे तभी लोग इतना इन्वेस्टमेंट किए हैं, और वो एक सर्टन पॉइंट आने के बाद प्रॉफिट बुक कर लेंगे और रिटेल इन्वेस्टर फंस जाते हैं। तो इस चीज़ से अवॉइड करिए। ये चीज़ मैं इसीलिए क्लियर कट बोलता हूँ ताकि जो अपने बिगनर्स हैं उनका मार्केट से भरोसा ना उठे और फिर उनको अगर लॉस होता है तो वो कवर अप कर सकें। इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा टू थाउजेंड इन्वेस्टमेंट इनफ है इस शेयर के लिए। और मेरे को पता है टू थाउजेंड भी बहुत लोगों के लिए बहुत होता है, बट स्टिल आप इसको अवॉइड कर सकते हैं। बहुत सी कंपनियां हैं ट्रेस जिनके प्राइस कम भी हैं, पाँच रुपये भी हैं, दस रुपये भी हैं, जिनकी मार्केट कैपिटल हज़ार करोड़ से ऊपर की है, मतलब वन थाउजेंड करोड़ की मार्केट कैपिटल से ऊपर है, आप उनको चूज कर सकते हैं। वो थोड़ा आपको सेफर साइड रहेंगे क्योंकि उनका प्राइस मैनिपुलेट करना इतना आसान नहीं है जितना इन कंपनियों का है। तो इसी नोट पे हम लोग इसको एंड करते हैं। यहाँ पे कुछ भी इतना खास नहीं रहने वाला है। जो लोग काफ़ी हाई प्राइस पे हैं वो वेट कर सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी आप काफ़ी ज़्यादा इसमें लॉस में होंगे ही। जैसे कि इसमें आप देखिए यही होता है लगातार शेयर देखिए यहाँ से ग्रोथ हुआ क्योंकि इधर बीच में इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया, शेयर ऊपर पे गया, यहाँ पे इन्होंने प्रॉफिट बुक कर लिया, ठीक है। अब लगातार गिरावट आई, फिर इन्होंने देखिए कोई किसी बड़ी फर्म ने इन्वेस्टमेंट किया, फिर ऊपर गया शेयर, फिर प्रॉफिट बुक कर लिया। तो इस तरीके से ये टोटली मैनिपुलेट करते हैं और इसमें बहुत लोग फंस जाते हैं, तो आप इसको अवॉइड करिए। Thanks for watching इस वीडियो, मिलते हैं आपको नेक्स्ट साथ नेक्स्ट वीडियो में।